टीम इंडिया और CSK के स्टार पेसर की तरब से ओनलाइन फूड डिलिवर कंपनी जो मैटो पर धोका धड़ी का अरोप लगा है जिस पर कंपनी ने भी वहिया सफाई दी है इंडियन क्रिकेट टीम और चन्नाई सुपर किंग्स के पेसर दीपक चहर ने ओनलाइन फूड डिल लगाया है इसको लेकर कंपनी के तरब से सफाई दी कई है दरसाले इंडियन प्रेशर ने 24 फवरी को सोचल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोट्स सेयर की जिसमें उन्होंने जो मैटो को टैग करते हुए फूड और डिलेट और स्क्रीन सॉट सेयर किया चाहर ने के कैप्सन में लिखा भारत में नया फ्रॉड खाना ओडर किया लेकिन खाना नहीं मिला कश्ट्मर सर्विस को कॉल किया तो उन्होंने कहा कि खाना डिलिवर हो चुका है और मैं जुट बोल रहा हूं मुझी यकीन है कि बहुत से लोग इसी तरह की समस्याओं का सामना कर रह लोग का दीपक आपको इस तरह का उन्भो करना पड़ा इसके लिए हम चिंतित हैं और अस्विधा के लिए माफी चाते लेकिन आप निश्चित रहें हम ऐसे मुद्धों को काफी गंभीरता से लेते और जल्दी ही इसका समाधान करेंगे पैसे से नहीं होगी भूग की पर सानियों का सामना करते और इसको लेकर कोई उचित कारवाई नहीं की जाते हैं और की पैसे वापस करने में समस्या का समधान नहीं होगा भूग की भरपाई पैसे से नहीं की जा सकती है दीपक चाहर की बात करें तो आईपेल दोजार चोबिस के दौरान धूनी की कफ्तानी वाली चन्याई सुपर किंग्स के लिए मैदान पर नजर आने वाले चाहर ने सियसके के लिए आईपेल 2023 के दोरान 10 मैच में 13 विकट लिए थे वही बात इंटरनेशनल क्रिकेट की करें तो टीम इंडिया में अपनी जगह पक्की नहीं कर पाएं आखिर बार दीपक के दोरान नजर आये थे और अब इसके बाद दिसंबर से अब चल रहा है फ़रवरी लेकिन तब से दीपक चाहर इंडियन क्रिकट टीम में सामिल नहीं अलाकि चन्याई सुपर किंग का पहला IPL मैच 22 तारिक को खेला जाएगा और सीबी के खिलाप अब देखने वाली बात होगी कि क्या दीपक चहर चन्याई सुपर किंग के लिए फिट रहेंगे क्या महन सिंग धोनी एक बार फिर दीपक चहर को लेकर चार ओर लगतार डलवाएंगे या फिर ऐसा हो सकता है कि दीपक चहर कुछ मैचों के लिए क्योंकि पिछले एक बार भी ऐसा हुआ था कि दी के साथ पूरे मैच के लिए देखने वाली बात है कि क्या दीपक चाहर फिट रहेंगे क्या दीपक चाहर 22 तारीफ को मैदान पर मौजूद रहेंगे लेकिन अगर जो मैटो और दीपक चाहर का जो मामला है इस पर आपकी क्या रहा है कमेंट बॉक्स ज़रूर बताएगा और को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा